गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स इस वीडियो में हम लोग लास्ट वीडियो के टॉपिक को कंटिन्यू करते हुए आगे बढ़ते हैं। हमने अभी तक एग्रो बेस्ड industry में शुगर केन industry पढ़ लिया है। उसके अलावा हमने सिल्क industry भी पढ़ लिया है और आज हम एग्रो बेस्ड industry का थर्ड एंड लास्ट टॉपिक पढ़ेंगे, जो कि है हमारा कॉटन टेक्सटाइल industry. ठीक है? तो चलिए टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और शुरू करते हैं। कॉटन टेक्सटाइल industry के बारे में जब हम पढ़ना शुरू करते हैं तो हमें सबसे पहले जो जानकारी मिलती है अकॉर्डिंग टू your syllabus वो ये कि India is the third largest cotton textile manufacturing country. ठीक है, पूरी दुनिया में यूएसए और यूके यानी कि United States of America and United Kingdom, ठीक है, यूएसए और यूके के बाद इंडिया थर्ड नंबर पर कॉटन मैन्युफैक्चरिंग में आता है। इंडिया की रैंक है third after USA and UK. ठीक है, उसके अलावा अगर हम एक्सपोर्ट की बात करते हैं तो it is also the third largest exporter of cotton. ठीक है, कॉटन टेक्सटाइल में अगर हम टॉप थ्री कंट्रीज की बात करें तो इंडिया उसमें थर्ड नंबर पर रैंक करता है। क्लियर? उसके अलावा पूरी इंडिया में जितनी भी लेबर फोर्स है उसके 40% को हमारी जो कॉटन टेक्सटाइल industry है वो सपोर्ट करती है। ठीक है, अगर मान लीजिए पूरे इंडिया का लेबर फोर्स 100 है फॉर एग्जांपल, तो उसमें से 40 को कौन सपोर्ट कर रहा है? कॉटन टेक्सटाइल industry, यानी कि उसमें से 40 जो है वो कॉटन टेक्सटाइल industry में काम करते हैं, उनका एम्प्लॉयमेंट कॉटन टेक्सटाइल industry में है। क्लियर? एक बार फिर से देख लेते हैं ये पैराग्राफ क्या कह रहा है। इंडिया कॉटन टेक्सटाइल मैन्युफैक्चरिंग में थर्ड नंबर पर है, एक्सपोर्ट में भी थर्ड नंबर पर है और पूरे इंडिया के लेबर फोर्स का 40% सपोर्ट करता है कौन? Cotton textile industry. Clear? आगे बढ़ते हैं। Many cotton textile industries are located in Maharashtra. बहुत सारी जो टेक्सटाइल industry है वो महाराष्ट्र, गुजरात और तमिलनाडु में इस्टेब्लिश है, ठीक है, या लोकेटेड है। अगर हम पूरे इंडिया के कॉटन प्रोडक्शन की बात करते हैं तो उसका थ्री फोर्थ जो है वो इन्हीं तीन जगह पर होता है। कौन सी तीन जगह? महाराष्ट्र, गुजरात एंड तमिलनाडु। अब थ्री फोर्थ तो इन तीन जगह पर हो गया और जो बचा हुआ वन फोर्थ है वो कहाँ पर होता है? वो होता है वेस्ट बंगाल में, उत्तर प्रदेश में, मध्य प्रदेश में, राजस्थान में, आंध्र प्रदेश में और कर्नाटका में। ठीक है, तो यहाँ पे हमें पूरे हंड्रेड परसेंट प्रोडक्शन का हिसाब किताब मिल जाता है। थ्री फोर्थ कहाँ होता है? महाराष्ट्र, गुजरात, तमिलनाडु में, और जो रिमेनिंग वन फोर्थ है वो वेस्ट बंगाल, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, आंध्र प्रदेश एंड कर्नाटका में होता है। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। तो cotton textile industry is located in almost all the Indian states. अगर हम कॉटन टेक्सटाइल industry की बात करें तो लगभग लगभग जितने भी स्टेट इंडिया में है वहाँ पे आपको textile industry, cotton textile industry जो है वो एस्टेब्लिश्ड मिल जाएगी, ठीक है। लेकिन उसमें से आधी या आधी से ज़्यादा टेक्सटाइल मिल्स जो हैं वो तो मुंबई और अहमदाबाद में लोकेटेड है, ठीक है। क्या बता रहे हैं ये कि आपको हर स्टेट में कॉटन टेक्सटाइल मिल या इंडस्ट्री मिल जाएगी, बट जो 50% या उससे ज़्यादा है वो तो सिर्फ मुंबई और अहमदाबाद में लोकेटेड है। इसीलिए मुंबई को कॉटन पोलिस भी कहा जाता है इंडिया का, ठीक है। It is the most important centre of cotton production, इसीलिए इसको कहते हैं cotton polis. Clear. Mumbai and Ahmedabad ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेंटर है। क्यों है ये इंपॉर्टेंट, उसके बारे में हम देख लेते हैं। यहाँ पे कुछ पॉइंट्स दिए हुए हैं, तो कौन-कौन से वो पॉइंट हैं देख लेते हैं। हमारा पहला पॉइंट है कि ये जो अहमदाबाद और मुंबई है, ये दोनों ही सिटीज़ जो हैं ये डेक्कन प्लेटू के पास में लोकेटेड है। डेक्कन प्लेटू के पास में रहने का क्या फ़ायदा है, जो डेक्कन प्लेटू है वहाँ पर कॉटन की जो, अ, क्रॉप है वो ग्रो की जाती है, क्योंकि वह ब्लैक सॉइल का एरिया है तो वहाँ पर सबसे ज़्यादा कॉटन का प्रोडक्शन होता है। और ये जो मुंबई और अहमदाबाद हैं ये डेक्कन प्लेटू के पास में ही लोकेट करती हैं, ये इनका एक पॉजिटिव पॉइंट है, इसीलिए ये सेंटर है, ठीक है, ये हब है। दूसरा पॉइंट, ये जो दोनों ही जगह है ना, अहमदाबाद और मुंबई, यहाँ पर कोस्टल क्लाइमेट देखने को मिलती है, क्योंकि यहाँ पर आसपास में आपको सी देखने के लिए मिलते हैं। और ये जो ह्यूमिड कोस्टल क्लाइमेट है ये Cotton Industry के लिए बहुत ही ज़्यादा फेवरेबल है। क्लियर। फिर आता है नेक्स्ट पॉइंट हमारा, connectivity of Mumbai and Ahmedabad by rail. Mumbai से अहमदाबाद के बीच में ट्रेन के थ्रू आसानी से आना जाना या सामान को एक जगह से दूसरी जगह पर मूव करना बहुत आसानी से हो जाता है। तो कनेक्टिविटी रेल के द्वारा बहुत अच्छी है यहाँ पर मुंबई और अहमदाबाद के बीच में। और देखा जाए तो क्योंकि ये कोस्टल एरिया है तो यहाँ पर सी रूट्स भी हैं, जिससे फॉरेन मार्केट में एक्सपोर्ट करने में भी आसानी रहती है। नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा Mumbai is the main port city. अगर हम मुंबई की बात करें तो मुंबई में तो खुद ही सी है, तो वो तो एक पोर्ट सिटी है। लेकिन अगर अहमदाबाद की बात करें तो अहमदाबाद कोस्टल एरिया से थोड़ा सा दूर है, बट फिर भी दूरी इतनी भी नहीं है कि उसको एक्सेस ना किया जा सके। तो जो अहमदाबाद है ये कांडला पोर्ट से अपना जो एक्सपोर्ट का काम है वो करता है। नेक्स्ट पॉइंट कि मुंबई और अहमदाबाद में आपको पता है मुंबई एक तरह से फाइनेंशियल कैपिटल है इंडिया की, वहाँ पे बहुत पैसे वाले लोग रहते हैं, ठीक है, तो फाइनेंशियल सेंटर है। दूसरा आपको पता है अहमदाबाद गुजरात में है और गुजरात बिजनेस के लिए और बिजनेसमैन के लिए बहुत ज़्यादा अमीर लोग वहाँ पर रहते हैं, ठीक है, तो फाइनेंशियल सेंटर है ये दोनों ही जगह, मुंबई और अहमदाबाद, जिसकी वजह से यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ को इस्टेब्लिश करना आसान हो जाता है, यानी कि फाइनेंशियल सपोर्ट आसानी से मिल जाता है। क्लियर।
नेक्स्ट, पावर सप्लाई की अगर हम बात करें तो मुंबई एंड अहमदाबाद जो है वहाँ पर पावर सप्लाई रेगुलर है, बहुत ज़्यादा लाइट जाती नहीं है। ठीक है, अगर आपको पता हो तो अभी लास्ट टू लास्ट ईयर ही शायद पहली बार मुंबई में कई सालों बाद लाइट गई थी, क्योंकि वहाँ पर तूफ़ान आ गया था। ठीक है, तो जो पावर सप्लाई है वो रेगुलर रहती है, बहुत ज़्यादा फ्लैक्चुएट नहीं होती है और बहुत ज़्यादा पावर कट नहीं होता है। इनको कहाँ से पावर मिलती है? पावर सप्लाई की जाती है टाटा हाइड्रो इलेक्ट्रिक सिस्टम से, कहाँ पर? मुंबई में। और उसके अलावा Ukai and Kakrapar hydro electric project हैं जो कि गुजरात को इलेक्ट्रिसिटी या एनर्जी प्रोवाइड कराते हैं। क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारा कि कौन-कौन सी प्रॉब्लम्स हैं जो कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री को फेस करनी पड़ती हैं। इसमें हमारा पहला पॉइंट है कि इंडिया में जो कॉटन का धागा है ना, कॉटन से जो धागा बनता है वो प्रोड्यूस किया जाता है ज़्यादातर स्मॉल इंडस्ट्रीज़ या फिर स्मॉल यूनिट्स के द्वारा। मतलब बहुत बड़ी-बड़ी जगहों पर धागे नहीं बनाए जाते हैं, बहुत छोटी सी जगह पर धागे बनाए जाते हैं। ठीक है, और ये जो धागे बनाए जाते हैं स्मॉल यूनिट्स के द्वारा, उनको लोकल मार्केट में ही बेच दिया जाता है। ठीक है, और जो थोड़ा सा ज़्यादा अगर जो स्पिनर होते हैं वो ज़्यादा प्रोड्यूस कर लेते हैं, वो क्या करते हैं, वो एक्सपोर्ट कर देते हैं अपने धागे को। तो ये सारी दिक्कतों को देखते हुए जो गारमेंट कंपनी या गारमेंट मैन्युफैक्चर करने वाली इंडस्ट्रीज़ होती हैं ना, उनको फैब्रिक इंपोर्ट करना पड़ता है। क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ का जो धागा है वो स्मॉल इंडस्ट्री में बन रहा है और उसको वो लोग लोकल मार्केट में बेच देते हैं या फिर एक्सपोर्ट कर देते हैं। और जो हमारे यहाँ की गारमेंट इंडस्ट्री है उसको जो धागा है उसको इम्पोर्ट करना पड़ता है। ठीक है, तो अब क्या हुआ, हमारी इंडस्ट्री के पास दो क्वालिटी हो गई, एक जो उन्होंने लोकल मार्केट से ख़रीदा है गारमेंट कंपनीज ने वो धागा, और दूसरा जो उन्होंने इंपोर्ट किया है बाहर से वो धागा। अब दो दो क्वालिटी का धागा हो जाता है और किसी एक कपड़े में दो क्वालिटी का धागा लगाना मतलब मिसमैच हो जाता है। ठीक है, तो ये एक प्रॉब्लम है इसकी। क्लियर? सेकेंड पॉइंट, मशीनरी की बात करें तो कॉटन मिल्स में बहुत ही ज़्यादा आउटडेटेड मशीनरी लगी हुई है और उसको रिप्लेस किया जाना चाहिए, ये भी एक प्रॉब्लम है। उसके अलावा इरेगुलर पावर सप्लाई, ठीक है, अगर कभी भी लाइट चली जाती है तो उससे प्रोडक्शन पर असर पड़ता है, प्रोडक्शन फ्लैक्चुएट हो जाता है, हैम्पर हो जाता है। क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट, अगर हम देखें तो जो रॉ मटेरियल है ना वो बड़ा ही अनसर्टेन है। अब आप पूछेंगे कि अनसर्टेन क्यों है? देखिए, हमारी ये जो इंडस्ट्री है ये एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री है।
क्लियर? तो क्योंकि ये एग्रो बेस्ड industry है और एग्रो यानी एग्रीकल्चर किस पे बेस या रिलाई करता है, मॉनसून पे। अगर मॉनसून नहीं आता है तो प्रोडक्शन कम हो जाता है या नील हो जाता है, तो हमारा जो रॉ मटेरियल है ना उसको जो हमारी इंडस्ट्री है वो प्रोक्योर नहीं कर पाती, यानी कि हम पूरी तरह से सर्टेन नहीं होते हैं, एक्यूरेट नहीं होते हैं कि हमारे पास इस साल इतना रॉ मटेरियल आने वाला है, तो अनसर्टेनिटी होती है। क्लियर है ना? तो ये भी एक प्रॉब्लम की बात है। दूसरा, लेबर की प्रोडक्टिविटी लो होना। अगर लेबर हमारे पास बहुत ज़्यादा लेबर जो है वो अनस्किल्ड है, क्लियर, तो उनसे जो हम प्रोडक्शन लेना चाहते हैं वो ले नहीं पाते हैं because of lack of skill. ठीक है, उसके अलावा अगेन जो हमने पिछले पॉइंट में पढ़ा है कि हमारी इंडस्ट्रीज मॉडर्न नहीं है, हमारे पास मॉडर्न मैकेनिज्म या मशीनरी नहीं है। Clear? Are some problems because of which sugar industry are running into loss. और यही एक रीज़न है जिससे कि शुगर इंडस्ट्री भी लॉस में रन करती है। अगेन जो कॉटन के साथ है प्रॉब्लम, वही शुगर के साथ भी है कि जो रॉ मटेरियल है वो फ्लैक्चुएट होता है और अनसर्टेन नहीं है। क्लियर? अगला और लास्ट पॉइंट, Cotton Industry को बहुत ही टफ कंपटीशन मिलता है अदर फाइबर इंडस्ट्री से। फॉर एग्जांपल, हमने लास्ट वीडियो में जो इंडस्ट्री पढ़ी थी, ठीक है, सिल्क इंडस्ट्री। अब सिल्क क्या है, देखने में बहुत अच्छा होता है, थोड़ा सा प्रीमियम लगता है, और कॉटन के कंपैरिजन में वो चीप भी होता है, सस्ता भी होता है। ठीक है, तो अब जाहिर सी बात है कि एक चीज़ सस्ती मिल रही है, देखने में अच्छी भी है, सुंदर भी लग रही है, चमक भी रही है। दूसरी तरफ कॉटन है जो महँगा आता है, ठीक है, कॉटन को बहुत केयर से रखना पड़ता है और बहुत ज़्यादा फैंसी भी नहीं होता है कॉटन। आप एक बार पहन के बैठते हो, इसमें रिंकल पड़ जाते हैं, जैसे कि लगता है कि आपने इसमें प्रेस किया ही नहीं था, ठीक है, इसको धोया ही नहीं था। तो कॉटन के साथ एक प्रॉब्लम ये है। बट कॉटन के साथ जो पॉजिटिव पॉइंट है वो ये कि कॉटन के जो कपड़े होते हैं वो कंफर्ट देने वाले होते हैं, ठीक है। बट एक जो नेगेटिव पॉइंट है कि ये बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली होते हैं in comparison to other fibre, इसीलिए जो Cotton Industry है वो कंपटीशन फेस कर रही है अदर इंडस्ट्री से, ये भी उसके लिए एक प्रॉब्लम की बात है। क्लियर? तो this is all about cotton textile industry. तो यहाँ पे हमारा जो एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री का टॉपिक है वो कंप्लीट हो जाता है। हमने तीन चीज़ें यहाँ पर पढ़ ली हैं, silk, cotton and sugar cane. यही तीन टॉपिक थे आपके एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री में। तो यहाँ पर हमारा एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री का टॉपिक खत्म हो जाता है। अगले वीडियो में हम अगली इंडस्ट्री की बात करेंगे। तो that's it for this video. Thank you so much. मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।